Hello everyone, welcome welcome back to my channel. This is Preeti Pariyar. Welcome back to my channel. हाजिर हूँ आप लोगों के साथ एक बार फिर कुछ न्यू थ्योरीज में, कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन में। तो गाइस आज मैं देने वाली हूँ आप लोगों को आपके ही कमेंट्स का आंसर। तो मेरे पास बार बार कमेंट आ रहा है, मैंने एक वीडियो चढ़ाया था कान चिपकाने का, तो उसका बार बार मेरे पास कमेंट आ रहे हैं, मैम मेरे को बताओ ये कैसे चिपकाते हैं, इसकी दवाई का क्या नाम है, इसका क्या प्रोसीजर रहेगा। और एक मेरे पास कमेंट आ रहा है एक और, क्या आप ना ब्लू ड्राई करते हो तो कौन सा सीरम और यूज़ कर रहे हो ब्लू ड्राई करते समय, या फिर स्ट्रेट आइनिंग करते हैं बालों की तो हमें कौन सा सीरम यूज़ करना चाहिए। तो आज मैं देने वाली हूँ आप दोनों को इन कमेंट्स का आंसर। तो without any waste time and let's go start this video now. So friends, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि कान चिपकाने की जो दवाई आती है उसके बारे में पूछ रहे हो आप। तो फ्रेंड्स वो दवाई आपको मार्केट में हर जगह अवेलेबल नहीं होगी। जिसके पास पार्लर सीखा हुआ है, जिसके पास सर्टिफिकेट्स और है, उसी को ही ये प्रोडक्ट दिया जाता है। और सेकंड बात मैं आपको बता दूँ, इसकी एक ट्रेनिंग होती है, यह सीधा ऐसे डायरेक्टली लाके हम लोग घर पे नहीं चिपका सकते। इसकी भी एक ट्रेनिंग होती है, इसका एक प्रोसीजर होता है जो हमें सीखना पड़ता है, फिर जाके हम लोग ये कान चिपकाने का काम कर सकते हैं, क्योंकि ये एक केमिकल काम होता है। केमिकल काम किसी को ऐसे ही मार्केट में सीधा नहीं दिया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके लिए ये सिर्फ पार्लर में या फिर डॉक्टर्स के पास ही होता है, ये हर जगह आपको नहीं मिलेगा मार्केट में। और ये प्राइस भी इसकी महंगी रहती है, वन थाउजेंड प्लस आता है ये, तो इसकी प्राइजेस भी महंगी रहती है। और घर लाने से कोई मतलब भी नहीं है, आप एक बार चिपकवा लोगे फिर काफ़ी ड्रॉप आती है इसके अंदर, तो फिर बाकी चीज़ का आप क्या करोगे। इसलिए फ्रेंड्स ये आप खुद को अगर आपको चिपकाना है तो मेरी राय यही है कि आपके अपने मतलब नियर जो भी आपके पार्लर शॉप है या डॉक्टर्स है तो आप उसी से जाके संपर्क करो। और सेकंड मेरे पास कमेंट आया था फ्रेंड्स स्ट्रिक सीरम का, सॉरी बालों में हम लोग कौन सा मतलब सीरम यूज़ करें। तो या फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगी, मैं बालों में स्ट्रिक्स का सीरम यूज़ करती हूँ, ये विटामिन ई का सीरम है, आप देख सकते हो, ये वाला मैं सीरम यूज़ करती हूँ। ये सीरम मैं ब्लू ड्राई में भी काम लेती हूँ, ये सीरम मैं स्ट्रेट आइनिंग करती हूँ बालों की तो भी यूज़ लेती हूँ। ये केमिकल काम होते हैं तो उसमें भी यूज़ लिया जाता है, हर एक चीज़ में इसको काम में लिया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये कुछ आता है इसका आमंड का और आता है, ये हमारे हेयर को सिल्की स्मूथी करने के लिए होता है और इससे हमारे बाल डैमेज भी नहीं होते। इसके लिए मैं स्ट्रिक्स का ही यूज़ करती हूँ। इसमें भी अलग अलग ब्रांड आते हैं, एक गोल्ड का आता है, एक ये वाला आता है, तो मैं ये ग्रीन वाला ही यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। इससे हमारे बाल डैमेज नहीं होते, बालों में शाइनिंग भी अच्छी खासी आती है। और हेयर कट करने के बाद जब ब्लू ड्राई की जाती है तो फ्रेंड्स हमें इसका यूज़ किया जाता है ताकि ये हमारे आराम से काम आ सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। आज की इन्फॉर्मेशन में इतने ही। मेरे को बार बार कमेंट्स आ रहे थे जिस चीज़ के, मैंने आज उस कमेंट के आंसर दिए आपको।
तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।